आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ एकदम नरम नरम मेथी के पराठे की Recipe. आपने मेथी के पराठे कई बार बनाए होंगे, लेकिन आज मैं बहुत ही नए तरीके से आपको बनाना बताऊँगी। यकीन मानिए फ्रेंड्स, आप 24 घंटे भी इन पराठों को रखे रहेंगी, सफ़र में ले जाना हो या घर पर ही रखना हो तो बिल्कुल नरम नरम बने रहेंगे। कुछ अंदाज नया होगा, नई चीज़ें हम इसमें ऐड करेंगे जिससे मेथी के पराठे एकदम सुपर टेस्टी और नए फ्लेवर के बनेंगे। I hope आपको आज की ये पराठे की Recipe बहुत बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। तो चलिए बिना समय गवाए शुरू करते हैं आज की स्पेशल मेथी पराठा की Recipe. तो सबसे पहले इन पराठे को बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लगभग दो मुट्ठी मेथी ले ली है। ये तो एक मुट्ठी भर करके हम मेथी को पकड़ लेते हैं और इसको हम एक बार बीच से कट करेंगे। यहाँ पर मैं चाकू से ही बारीक बारीक काटना बताऊँगी आपको। आपके पास अगर हंसिया है तो आप उसका इस्तेमाल भी कर सकते हैं। तो बस बीच से काटने के बाद दोनों हिस्सों को वापस से हम ज्वाइंट करेंगे और चाकू की हेल्प से हम बिल्कुल बारीकी से इसको काटेंगे। हाथ को हम पीछे लेते जाएँगे और चाकू की मदद से इस तरह से काटते जाएँगे। इस तरह से आप कितनी भी बारीक हो, मेथी हो, भाजी हो, कट कर सकते हैं। तो मेथी को हमें बहुत ज़्यादा बारीक करने की भी ज़रूरत नहीं होती है, क्योंकि हम पराठे में डालने वाले हैं। थोड़ी थोड़ी सी पत्तियाँ मोटी मोटी सी रहेंगी तो और भी बढ़िया फ्लेवर आता है। तो इसी तरह से हम दोनों ही मुट्ठी मेथी को कट कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं मेथी हमने कितनी बारीक काट ली है। इसको हम अलग एक स्टेनर में निकाल लेते हैं और इसी तरह से हम बाकी की बची हुई मेथी को भी कट करेंगे। कुछ लोग कहते हैं ना कि हम कोई भी मेथी की सब्जी या फिर पराठे वगैरह बनाते हैं तो बहुत ही ज़्यादा कड़वापन हो जाता है। तो आप क्या करिएगा, पहले काट लीजिए मेथी को, फिर आप वॉश कर लीजिए, तो इससे जो कड़वापन है मेथी का वो ख़त्म हो जाता है। तो चलिए मेथी को कट कर लेते हैं और इसके बाद हम इसको अच्छे से पानी से वॉश करेंगे। पानी से धोने के बाद इस मेथी को हम थोड़ी देर के लिए रख देते हैं, लगभग दो तीन मिनट के लिए, ताकि जो एक्स्ट्रा पानी है वो सारा निकल जाए। तो हमने इसको अच्छे से धो लिया है, अब हम इसको रख देते हैं जब तक हम अपने आगे की तैयारी कर लेते हैं। यहाँ पर हमने लिया है मिक्सी का जार, इसमें हम डालेंगे एक मुट्ठी कटा हुआ हरा धनिया। धनिया हमने थोड़ी सी ज़्यादा क्वांटिटी में लिया है। ये हमने ली है एक कप ताज़ा मटर, ये कच्ची मटर है। तो यहाँ पर मेथी के पराठे में मटर डालने से बहुत बढ़िया फ्लेवर आता है। तो मटर को हम ग्राइंडिंग जार में डाल देंगे और साथ ही में यहाँ पर हमने ली है पाँच छः कली लहसुन की, दो हमने हरी मिर्ची ली हैं, एक टुकड़ा हमने अदरक का लिया है और साथ ही में हमने ली है ये मोती वाली हरी धनिया। जो धनिया के बीज होते हैं ना, साबुत धनिया सूखे वाले, ये वही है, लेकिन इसकी ये कच्ची होती है तो ये हरे रंग की होती है। इनमें खुशबू बहुत अच्छी होती है। ये देखिए मैं दिखा देती हूँ, सूखने के बाद ये कुछ इस तरह से हो जाती है। तो ये साबुत धनिया है ना, जो हरी धनिया, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है हमारे पराठे में। तो थोड़े से हमने बीज ले लिए हैं, इन सभी चीज़ों को हम ग्राइंडिंग जार में डाल देंगे।
अब हम इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे और इसको अच्छे से पीस लेंगे। तो हमें बहुत ज़्यादा बारीक नहीं करना है, हल्का सा इसको दरदरा टाइप का रखना है। मैं आपको स्पून से दिखा देती हूँ। ये देखिए कुछ इस तरह से हमें इसका मिश्रण बनाना है। अब हमने यहाँ पर एक परात ले ली है, आप थाली कोई भी बर्तन ले सकते हैं। इसमें हम डालेंगे लगभग पाँच से छः कप के करीब गेहूँ का आटा। नॉर्मल आटा है, हम लोग रोटियाँ बनाते हैं। और इसमें चार छोटी चम्मच हम डाल देंगे बेसन। बेसन डालने से जो पराठे हैं काफ़ी क्रिस्पी बनते हैं और इनमें एक टेक्सचर जो होना चाहिए ना सॉफ्टनेस वाला, वो रहता है। तो ज़्यादा बेसन नहीं डालेंगे, लगभग हम चार छोटी चम्मच करीब बेसन डालेंगे। पराठे में बढ़िया क्रंचीनेस रहे, इसके लिए इसमें हम डालते हैं बारीक कटा हुआ प्याज। तो लगभग एक बड़े साइज़ का प्याज हमने काट लिया था। अब हम इसमें डालेंगे जो हमने मेथी काट के रखी हुई थी ना धो करके, तो मेथी को डाल देते हैं। अब हम इसमें डालेंगे एक बड़ा चम्मच के करीब दही। दही से एक सॉफ्टनेस रहती है पराठे में। अगर आप 24 घंटे भी ऐसे रख के रहेंगे तो एकदम नरम नरम पराठे बने रहेंगे। आधा चम्मच डालेंगे जीरा, साथ ही में हम एक चम्मच भर करके डालते हैं सफ़ेद तिल। सफ़ेद तिल सर्दियों में बहुत फ़ायदेमंद होते हैं और ये फ्लेवर को भी बढ़ा देते हैं। थोड़ी सी इसमें हम अजवाइन डालेंगे। अजवाइन पूरी तरह से ऑप्शनल रहेगी, आप नहीं डालना चाहते तो मत डालिएगा। और साथ ही में एक चौथाई चम्मच इसमें हम डालेंगे लाल मिर्च पाउडर, एक चौथाई चम्मच इसमें हम डालेंगे हल्दी पाउडर। हल्दी भी ऑप्शनल रहेगी लेकिन फ़ायदेमंद होती है, इसलिए मैं थोड़ी सी यहाँ पर हल्दी का इस्तेमाल कर रही हूँ। अब हम इसमें डालेंगे थोड़ी सी रेड चिली फ्लेक्स और साथ ही में हमने जो मिश्रण पीस करके रखा हुआ था ना मटर हरे धनिया वाला, इसको हम पूरा ही डाल देंगे। यहाँ पर मटर को हमने इसलिए पीसा है, मटर का फ्लेवर रहेगा पराठे में और पता भी नहीं चलेगा। तो उसी मिक्सिंग जार में हमने यहाँ पर थोड़ा सा पानी ले लिया है, जिसका हम आटा गूंथते समय इस्तेमाल करेंगे। तो अभी हम पानी बिल्कुल नहीं डालेंगे, पहले सभी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके इसका आटा गूंथेंगे। तो अभी मैंने इसमें नमक नहीं डाला है, मैं भूल गई हूँ, तो इसमें हम स्वाद अनुसार नमक भी डाल देते हैं। तो चलिए अब हम इसका सॉफ्ट सा आटा गूंथ लेंगे। तो पराठे का जो आटा है बहुत ज़्यादा सख्त मत करिएगा, वरना पराठे है ना वो भी सख्त बनते हैं, उनमें सॉफ्टनेस नहीं रहती है। तो इसलिए आटा आप नरम नरम ही गूंथें और अच्छे से मसल मसल कर ही गूंथिएगा। आटा हमने गूंथ लिया है और देखिए काफ़ी नरम आटा गूंथा है। आप चाहे तो इस तरह से चेक कर सकते हैं, छोटी सी गोली ले करके इसको गोल गोल बनाइए और फिर हाथों से दबा करके चेक करिए। अगर अच्छा नरम आटा होगा तो एकदम पतला सा दबेगा। देखिए किनारे पर बिल्कुल पतला सा है, और अगर सख्त आटा होगा ना तो किनारे पर दरारें आई होंगी और थोड़ा सा ये किनारी इसकी मोटी रहेगी। बिल्कुल परफेक्ट आटा गुथ चुका है और थोड़ा सा हम इसमें परथन निकाल लेते हैं। तो जब तक आटा को हम 10 मिनट रेस्ट के लिए रख देते हैं, यहाँ पर हमने दो टमाटर ले लिए हैं बड़े साइज़ के, तो टमाटर को हम रफली काट लेते हैं।
तो यहाँ पर दो चार आप कैसे भी टमाटर ले सकते हैं, लेकिन आपको अच्छे पके हुए टमाटर ही लेने हैं। तो टमाटर को हमने रफली काट लिया है, अब हम चलते हैं गैस की तरफ़। ये हम बनाने वाले हैं टमाटर की बहुत ही मज़ेदार चटनी, जो पराठे में चार चाँद लगा देगी। तो यहाँ पर हमने एक पैन रखा हुआ है, पैन में हम डालेंगे एक चम्मच देसी घी। ये चटनी आप देसी घी में बनाएँगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा। खुशबू बहुत अच्छी आती है। फिर आप चाहे तो तेल भी डाल सकते हैं। तो घी को हम मेल्ट होने देते हैं। घी मेल्ट हो चुका है तो इसमें हम डालेंगे थोड़े से जीरे, साथ ही में हम डालेंगे थोड़ी सी कलौंजी, जिसे आप ऑनियन सीड्स भी बोल सकते हैं। कलौंजी ना हो तो यहाँ पर आप काले तिल का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, वो भी ना हो तो कोई बात नहीं, आप इसको स्किप कर दीजिएगा। बारीक कटी हुई इसमें हम हरा मिर्च डाल देते हैं और साथ ही में हम थोड़ा सा इसमें कटा हुआ अदरक भी ऐड कर देंगे। सभी चीज़ों को अच्छे से हम चटकने देंगे और हल्का सा फ्राई कर लेंगे। सभी चीज़ें हल्की सी फ्राई हो चुकी हैं तो अब हम इसमें डालेंगे कटे हुए टमाटर। टमाटर को अच्छे से हम मिक्स करेंगे। अब टमाटर बढ़िया तरीके से गल जाएँ, इसके लिए इसको हम कवर करके दो मिनट के लिए लो टू मीडियम फ्लेम पर ढक करके पकने देंगे। दो मिनट बाद चलिए हम चेक कर लेते हैं तो टमाटर जो है नरम हो चुके हैं, लेकिन अभी ये मैशी नहीं हुए हैं तो वो हम इसको बाद में करेंगे। देखिए ये गल चुके हैं तो अब हम इसमें डालेंगे गुड़। तो गुड़ यहाँ पर आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा डाल सकते हैं। तो ये जो चटनी है या जो जो सब्ज़ी है टमाटर की, इसमें गुड़ ही अच्छा लगता है और गुड़ सर्दियों में बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद भी होता है। तो यहाँ पर मैं गुड़ डाल रही हूँ। अगर आपको गुड़ पसंद नहीं है, आपके पास नहीं है, तो आप चीनी का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। गुड़ को हम अच्छे से मिक्स कर देंगे।
अब हम इसमें डालेंगे एक चौथाई चम्मच काला नमक, एक चौथाई चम्मच हम डालेंगे भुने हुए जीरे का पाउडर और आधा चम्मच डालेंगे लाल पिसी हुई मिर्च। सभी मसालों को अच्छे से हम मिक्स करेंगे और इसको वापस से ढक करके दो तीन मिनट के लिए पकाएँगे। थोड़ा सा टमाटर और नरम हो जाएँगे और मसाले भी अच्छे से मिक्सअप हो जाएँगे और अपना फ्लेवर देंगे। तो चलिए इसको हम ढक देते हैं दो मिनट के लिए। लगभग दो मिनट हो चुके हैं तो एक बार हम स्पैचुला से अच्छे से दबाते हुए टमाटर को मिक्स करेंगे ताकि थोड़ा सा ये मैशी मैशी हो जाए। और अब हम इसमें ऊपर से डालेंगे थोड़ा सा गरम मसाला। साथ ही में कटा हुआ हरा धनिया डाल देते हैं। तो लीजिए फाइनली टमाटर की चटनी या फिर टमाटर की सब्ज़ी बिल्कुल तैयार है। पराठे इसमें बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं, इसको हम साइड में रखेंगे। अब यहाँ पर जो आटा है काफ़ी अच्छे से सेट हो चुका है। यहाँ पर हमने परथन ले लिया है। थोड़े से हिस्से आटे को ले करके इसकी हम लोइयाँ बना करके तैयार करेंगे। तो थोड़ा थोड़ा सा हम इसमें परथन लगाते जाएँगे ताकि ये हाथों में चिपके ना और अब हम इसकी बराबर शेप की लोई बना करके रेडी कर लेंगे।
और लोई को लगे हाथ हम रोल करते हुए हल्का सा चपटा करेंगे। इस तरह से हम सारी लोइयाँ बना करके तैयार कर लेंगे। तो लोई हमारी बन करके तैयार है। यहाँ पर हमने थोड़ा सा तेल ले लिया है। इसी तेल का इस्तेमाल हम पराठे सेकते समय भी करेंगे। एक लोई लेंगे और इसमें हम परथन लगाएँगे। तो यहाँ पर मैं आपको तीन तरीके से पराठे बनाना बताऊँगी। आपको जो भी अच्छे लगते हैं आप अपने हिसाब से बना सकते हैं। तो सबसे पहला जो हमारा तरीका होगा वो बिल्कुल सिंपल सा है, गोल शेप के पराठे, जिसमें कि आपको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है, बस रोटी की तरह आपको पतला सा बेल लेना है। तो ये हमारा हो गया गोल शेप का पराठा, इसको हम अलग रख देंगे। अब मैं आपको दो तरह के पराठे बनाना और बताऊँगी। अब हम वापस एक लोई लेंगे और इसको पूड़ी के जितना शेप में बेलेंगे। ये पराठे मेरे फेवरेट हैं, मुझे इस तरीके से बने पराठे बहुत पसंद आते हैं क्योंकि इसमें लेयर्स बन जाती हैं। हम क्या करेंगे, पूड़ी के जितना बेलने के बाद पूरे सरफेस में हम थोड़ा सा तेल लगाएँगे और इसको फोल्ड कर देंगे। वापस से हम थोड़ा सा तेल लगाएँगे, बहुत ज़्यादा नहीं लगाना है, बस हमें ग्रीस करना है एक तरह से, और इसको वापस से फोल्ड कर देंगे। तो ये हमारा होगा ट्राइंगल शेप का पराठा। अब हम इसको हल्के हल्के हाथों से बेल लेंगे। ये पराठा देखने में भी बहुत अच्छा लगता है और इसमें बहुत सारी परतें आ जाती हैं, यानी कि दो बार हमने तेल लगाया है ना तो दो परतें आ जाएँगी। अगर आप इसको एक बार और बेल करके फोल्ड कर लेते तो इसमें चार परतें आ जाती। तो लीजिए, हमने ट्रायंगल शेप का पराठा भी बेल करके तैयार कर लिया है, इसको भी हम प्लेट में रख देते हैं। अब हम बनाएँगे रेक्टेंगल शेप में पराठा, यानी कि चौकोर पराठा। तो इसके लिए वापस से हम इसको रोटी के जैसा बेलेंगे, जो हमने पहले में बेला था ना, बिल्कुल गोल शेप में बड़ा सा। तो बस हमने रोटी के जैसे साइज में बेल लिया है इसको। ऊपर सभी जगह तेल लगाएँगे और इसको दोनों साइड से आधा आधा फोल्ड करेंगे। अब ऊपर वाला जो हिस्सा है ना, इसको भी हमें फोल्ड करना है, लेकिन थोड़ा सा हम तेल ऊपर भी लगाएँगे और फिर इसको इस तरह से फोल्ड कर देंगे। ध्यान से देख लीजिए और हल्का सा दबाएँगे। तो ये हमारा रेक्टेंगल शेप बन करके रेडी हो गया है। पत्थर लगाएँगे और अब हम बेलन से इस तरह से दोनों तरफ से बेलना है इसको, आपको चारों तरफ से नहीं बेलना है ताकि जो शेप है ना वो रेक्टेंगल ही आए, चौकोर शेप आए। तो लीजिए, हमने इसको रेक्टेंगल शेप में बेल करके तैयार कर लिया है। तो ये हमारा हो गया चौकोर पराठा। पराठा बेल चुके हैं, अब इनको सेकने की बारी है। तो उससे पहले हम अपने टमाटर की चटनी को सर्व कर लेते हैं बोल में, क्योंकि हम गर्मा गर्म पराठे का आनंद लेंगे इस बढ़िया सी टेस्टी चटपटी खट्टी मीठी चटनी के साथ। तो इस टमाटर की चटनी या सब्जी को हम अलग रख देते हैं और झटपट से अपने गर्मा गर्म पराठे सेक करके तैयार कर लेते हैं। पराठे बनाने के लिए यहाँ पर हमने लोहे का तवा लिया है। लोहे के तवे में पराठे बहुत ही क्रिस्पी बनते हैं और लंबे समय तक नरम भी बने रहते हैं। आप चाहे तो नॉन स्टिक भी यूज कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम अपना गोल शेप वाला पराठा सेकेंगे। तो इसको हमने तवे पर डाल दिया है। जब तक हमें छेड़खानी नहीं करनी है या पलटना नहीं है, जब तक कि ये तवे के सरफेस को छोड़ नहीं देता और खिसकने नहीं लगता है।
कुछ ही सेकंड में देख सकते हैं इसने सरफेस को छोड़ दिया है तवे के। अब हम इसको पलटेंगे और थोड़ा सा 15-20 सेकंड का इंतज़ार करेंगे नीचे की तरफ़ सिकने में और अब हम इसमें तेल लगाएँगे। अब हम इसमें तेल लगाएँगे। तो यहाँ पर एक बात मैं क्लियर कर दूँ, यहाँ पर हमने प्याज को बारीक काट के आटा में मिलाया था, इसलिए ये पराठे ज़्यादा फूलते नहीं हैं, थोड़ा बहुत फूलते हैं, लेकिन बनते बहुत टेस्टी हैं। अगर आप चाहते हैं कि पराठे फूलें तो आप प्याज को पीस करके यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं। हमने दोनों तरफ़ ही तेल लगा दिया है, स्पैचुला से हम दबाते हुए इसको बढ़िया से सेक लेंगे। फ्लेम मीडियम रखिएगा, हाई ना करें। तो इस तरह से पराठे बाहर से तो क्रिस्पी होते हैं, लेकिन इतने सॉफ्ट होते हैं कि आप इनको 24 घंटे भी रखे रहेंगे ना तो ऐसे ही नरम नरम बने रहेंगे। तो हमने इसको दोनों तरफ़ से अच्छे से दबाते हुए सेक लिया है। अब मैं यहाँ पर आपको एक टिप देती हूँ, जब भी आपका पराठा सिक जाए तो निकालने से पहले तवे से इसके ऊपर दूसरा पराठा रख दीजिए और पलट दीजिए। पलटने के बाद एक बार पराठे को और पलट दीजिए। इससे क्या होगा, जितना पहले पराठे में तेल लगा हुआ है ना, वो सारा दूसरे पराठे में लग जाएगा, तो तेल भी अलग हो जाएगा। यहाँ पर दूसरे पराठे को सेकने में हमें कम तेल का इस्तेमाल करना पड़ेगा। तो देखिए मैंने दूसरा पराठा डाल दिया है तवे पर। सेम प्रोसेस में नीचे की तरफ़ सिकने देंगे जब तक कि ये सरफेस को अलग नहीं कर देता है। इसने सरफेस को छोड़ दिया है, हम इसको पलटेंगे और दोनों तरफ़ से सेम प्रोसेस में तेल लगाएँगे। तो फ्रेंड्स, आप इनको हाई फ्लेम पर ना सेकें, मीडियम पर सेकें। मैं आपको दोबारा इसलिए बता रही हूँ क्योंकि मीडियम फ्लेम पर सेके हुए पराठे बहुत लंबे समय तक नरम रहते हैं। तो हमने दोनों तरफ़ तेल लगा लिया है, इसको हम दबाते हुए बढ़िया से दोनों तरफ़ से सेक लेते हैं। तो ये जो पराठे हैं इतने ज़्यादा टेस्टी लगेंगे, इसमें जो मटर का हल्का हल्का सा फ्लेवर आएगा और एकदम नए टेस्ट के लगेंगे। आप ज़रूर ट्राई करके देखिएगा इस तरह से पराठे बना करके। तो पराठा हमारा सिक चुका है, तो उठाने से पहले इसके ऊपर हम अपना चौकोर शेप वाला पराठा डालेंगे और पलट देंगे। सारा तेल इसमें लग गया है, अब हम पराठे को उठा लेते हैं। और बस इसी तरह से हम अपना चौकोर शेप वाला पराठा भी सेक करके तैयार कर लेंगे। अगर आप चौकोर शेप वाला पराठा मेहमानों के लिए सर्व करती हैं तो यकीन मानिए उन्हें बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगेगा। तो इसी तरह से हमने अपने गर्मा गर्म पराठे सेक करके तैयार कर लिए हैं। अब हम इसको प्लेट में निकालते हैं। तो हमारी टमाटर की मज़ेदार चटनी रेडी हो चुकी है और ये रहे हमारे गर्मा गर्म मेथी के पराठा। देखिए कितने बढ़िया बने हैं, एकदम नरम नरम हैं। अब मैं आपको दिखाती हूँ कि जो ट्रायंगल शेप का पराठा था, देखिए किस तरह से इसमें परतें आ चुकी हैं और बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बने हैं। मतलब सफ़र में आपको ले जाना हो या घर पर स्टोर करके रखना हो तो 24 घंटे के लिए आप इनको स्टोर कर सकते हैं, ऐसे ही नरम नरम बने रहेंगे। तो देखिए अब मैं आपको इसको इस तरह से भी दिखा देती हूँ। Recipe को बनाना तो बिल्कुल बनता है, ज़रूर ट्राई करिएगा। साथ में ये टमाटर की चटनी ज़रूर बनाइएगा, बहुत अच्छा कॉम्बो है। वीडियो अच्छा लगे तो मेरे वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। फिर मिलते हैं अपनी अगली Recipe में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।